तो गैसे आप भी लेना चाहते हैं 2022 के अंदर एक 5G स्मार्टफोन तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा बैटर रहेगी क्योंकि इस वीडियो के अंदर हमने बैस्ट में से बैस्ट स्मार्टफोन को एड़ किया है जिन सभी स्मार्टफोन में आपको मिल जाता है 120 ए इपसेट जिसमें आप एवी एंड एंट्री लेवल की गेमिंग कर सकते हैं इसके साथ ही आपको मिल जाता है लंबी बैटरी और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट जीवी रहें 128 जीवी का स्टोरेज मिल जाता है तो जितने भी स्मार्टफोन हमने इस वीडियो के अंदर ए और क्यों ही स्मार्टफोन बाई करने चाहिए तो वीडियो के एंड तक जरू देखना है तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं तो कैस्ट यहाँ पर आपका जो चौथे नुम्बर का स्मार्टफोन है वो एप ओपो ए 53S 5G स्मार्टफोन है तो कैस्ट डिजन वगरा यहाँ पर आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है तो इसके फीचर्स के वारे हम बात करते हैं तो 6.52 एंचर्स की HD प्लॉड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो की एक वाटर टॉप नौच के साथ देखने को मिलती है और इसी के साथ आपको मिलता है नॉर्मल 60 पर समुड डिस्पले और इसके लावाज इसकी बेंटरी के वारे हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मिलती है 5000 चार्जिट जिसके अपको नॉर्मल 10 W North की फास्छार्जिंग का सपूर्ट मिल जाता है एंढिव इसके प्लॉजश के वारे हम बात करते हैं तो यहांप हैं उनमें आप काफी अच्छी तरह से गेमिग कर सकते हैं इसके मामले में काफी जएदा बेटर स्मार्टफोन है यहां पर आपको बैक में 55 का werendire screen इसके बैक केमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30fps पर इमेज क्वालिटी के मामले में बैटर स्मार्टफोन है अच्छा खासा परफॉर्म कर जाता है एंड इसके अधर फीचर्स के वारें बात करते हैं यहां पर आपको साइड मांट फिंगर पिंटर है फिर स देखने को मिल जाता है जिसकी प्राइस आपको मिलती है 15,000 रुपे के अंदर आपको यह स्मार्टफोन मिल जाता है तो कैस अगर आपको चाहिए एक ओपो की तरफ से बैस्ट 5G वाले स्मार्टफोन तो यह स्मार्टफोन आपके लिए काफी ज्यादा बेटर रहेगा इसे यहाँ पर आपको अच्छी कासी देखने को मिल जाती है इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है साइड मांट फिंगर पिंट फिंगर पिंट फिर्स अनलो का सब्पेट एंड यह स्मार्टफोन एंडॉड वी 11 पर रन करता है तो इसकी डिस दिस्प्ले मिल जाती है जिसके साथ आपको मिलता है 90 का स्मूड डिस्प्ले जो की एक पंचोल कटाउट के साथ देखने को मिलती है तो इस डिस्प्ले के मामले में बेटर स्मार्टफोन है यहाँ पर आपको 90 का स्मूड डिस्प्ले तो गेमिंग में काफी जदा मज़ा आ आने वाला है एंड इसकी बेंटरी के वारे हम बात करते हैं तो 5000 ms की बेंटरी है जिसके साथ आपको मिलता 30W की Fast Charging का सपोर्ट तो अबरूल काफी अच्छी Fast Charging का सपोर्ट मिल जाता है इसके प्रोसर के वारे हम बात करते हैं तो यहां पर आपको मिलता है Dimensity 700 वाला प्रोसर देखो 5G Connectivity के साथ आता है यहां पर भी आपको 6-7 बेंट देखने को मिल जाते हैं तो आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं और फीचर के लिए भी आप इससे स्मार्टफोन को ले सकते हैं तो इसके कैमरे के बारे ही बात करते हैं तो यहां पर आपको बैक में त्रिप स्मार्टफोन में बता रहा हूं उनमें आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं बस 30fps पर इस स्मार्टफोन के अंदर आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30fps पर यहां पर आपको मिलता है UFS 2.1 तो यहां पर इसकी रेम और स्टोरी के बारे ही बात करते हैं 6G RAM 128G स्टोरी देखने को मिल जाता है जिसकी प्राइस आपको मिलती है 15,000 तो का रगाएगगे तो यह 4K नंबर का स्मार्टफोन है वो है Motorola G51 5G जो की overall अच्छा खासा स्मार्टफोन है, recently launch हो है design वगरा यहाँ पर आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है, तो इसके features के बारे बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको side mount fingerprint मिल जाता है, end face unlock का support मिल जाता है, और इसके साथ आपको मिलता है 3.5 mm का headphone jack, तो अबरोल यहाँ पर आपको अच्छे खासी feature मिल जाते हैं, तो इसके display के बारे बात करते हैं, 6.8 inches की full HD plus display देखने को मिल जाती है, जिसके साथ आपको मिलता है 120 years का smooth display, जो की एक punch hole cutout के साथ देखने को मिल जाता है, तो इस price के recording यहाँ पर आपको 120 years का smooth display मिल जाता है, जो की किसी भी smartphone के अंदर नहीं मिलता है, जो की 5G smartphone है, तो display के मामले में काफी ज़्यादा better smartphone है, इसके लावे इसकी battery के बारे बात करते हैं, तो 5000 mH की battery है, जिसके साथ आपको normal 10W की fast charging का support मिल जाता है, एंदर इसके अलावा इसकी camera के बारे बात करते हैं, तो back में triple camera का setup है, जिसमें man camera 50MP का है, 8MP ultra wide, इसके front में आपको मिल जाता है 13MP का front selfie super camera, तो image quality के मामले में better smartphone है 5G smartphone है, उसी साथ से यहाँ पर आपको camera performance देखने को मिलेगी, तो camera के मामले में अच्छे smartphone है, इतना अपर भी नहीं है और इतना बेकार भी नहीं है, तो camera quality better है, के अलावा इसके processor के बारे बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको मिलता Snapdragon का 480 Plus बाला chipset, जो की एक 5G connectivity के साथ आता है, इसी के साथ आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, 12 bands यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, यानि feature के लिए यह smartphone आपके लिए परफेक्ट रहेगा इसलावा यहाँ पर आपको think seal की protection देखने को मिल जाती है, और यह smartphone clean Android experience के साथ आपको मिल जाता है, जो की काफी अच्छी बात हो जाती है, hybrid sim slot यहाँ पर आपको मिल जाता है, तो भाई काफी अच्छा smartphone है, इसकी रेमरे श्टोरिस के बारे में बात करते हैं, तो 4G उरेम सिक्ष्टी, 4G का स्टोरिय है, जिसकी प्राइस आपको 15,000 रुपे मिलेगी, वगर आपको चाहिए कि नोन चैनली स्मार्टफोन बैटर स्मार्टफोन हो, तो इससे स्मार्टफोन को आप चेक आउट कर सकते हैं, तो गैस आपका जो पहले नमर का स्मार्टफोन है, वो है Redmi Note 11T 5G स्मार्टफोन, तो जो कि एक बैटर स्मार्टफोन है, डिजन बगएर यहाँ पैपको अच्छी कासी देखने को मिल जाती है, एंड यह स्मार्टफोन Android V11 पर रन करता है, साइड मांट, फिंगर पिंटर, फिर संगलों का सपूर्ट मिल जाता है, 3.5 mm हेडफोन जैक मिल जाता है, तो अवरॉल काफी अच्छे फीचर है, तो डिस्प्ले से स्टार्ट करते हैं, 6.6 इंचेज की Full HD Play डिस्प्ले जिसके साथ ही आपको मिलता है 90 यर्स का स्मूफ डिस्प्ले, पंच ओल कट आउट के साथ देखने को मिल जाता है, तो डिस्प्ले के मामले में बैटर स्मार्टफोन है, कलर वगरा बैटर देखने को मिल जाते हैं, इसके लाबा 5000 mm की बैटरी है, जिसके साथ आपको मिलता है 33 वोट की Fast Charging का सपोर्ट, तो यहाँ पे आपको अच्छी खासी Fast Charging का सपोर्ट मिल जाता है, तो इसके कैमरे के बारे हम बात करते हैं, तो बैक में डूल कैमरे का सेट अप है, जिसमें मैं कैमरा 50 मेगा फिक्सल का है, 8 मेगा फिक्सल का अल्टरा वाइट एंड इसी के फ्रंट में आपको मिल जाता है 16 मेगा फिक्सल का फ्रंटर सल्फी शूटर कैमरा, तो इमेज क्वालिटी के मामले में बैटर स्मार्टफोन है, ठीक टाक परफॉमेंसी स्मार्टफोन को आपको दे देगा, अच्छी खासी कैमरा क्वालिटी है, इसके बैक कैमरे से आप 1018 में ही वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो इतना भी गेमिंग को आप यहाँ पर इजली हाई ग्राफिक्स में रन कर सकते हैं, तो गेमिंग के मामले में बैटर स्मार्टफोन है, तो यहाँ पर रेमरे स्टोरिक के बारे में बात करते हैं, शिक्स टीवी रेम, 128 जीवी का स्टोरी देखने को मिल जाता है, जिसकी प्राइस आपको मिलती है 16,000 रुपे के अंदर, तो अगर आप एमाजोन पर सेल वगएरा में इस स्मार्टफोन को भाई करते हैं, तो यह स्मार्टफोन आपको 15,500 रुपे के अंदर देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी आप एक स्रिम लगा सकते हैं, और एक HD काल लगा सकते हैं, तो इनमें से आपको कौन से स्मार्टफोन भाई करना चाहिए, तो मैं इनमें से एक बैस्ट स्मार्टफोन भाई करता, तो मैं करता मोटो G51 को, जो की एक बैटर स्मार्टफोन है, अगर आप अपना बजट बढ़ा सकते हैं, 15,000 रूपर, तो आप ले सकते हैं, रेडमी 911 T5G क साथ, तो यही दोनों स्मार्टफोन, इन दोनों ही स्मार्टफोन को आपको रिकमेंड करूँगा, तो आप इन दोनों ही स्मार्टफोन में से किसी भी स्मार्टफोन को ले सकते हैं, तो अगर वीडियो अच्छी लिए तो लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करे देना, तो चली वीडियो के ही पर एंड करते हैं